न इंटरनेट न सिम कार्ड का झंझट, बस एक बटन दबाते ही चलने लगेगा वीडियो। youtube हो या इंस्टाग्राम या नेटफ्लिक्स या सोनी, सब बिना इंटरनेट के ही चलेगा। pm modi ने इंजीनियर्स को दिया टास्क, युद्ध से आपदा तक मिलेगी मदद। हिंदुस्तान में एक ऐसी टेक्नोलॉजी आने वाली है जिसके बारे में सुनकर पहले तो आप हंसेंगे, लेकिन फिर आपको यकीन हो जाएगा कि तकनीक के इस दौर में कुछ भी संभव है। इस तकनीक का नाम है D to M तकनीक, जिसके आने के बाद आपके मोबाइल फोन में सिम कार्ड तो लगा होगा लेकिन रिचार्ज करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही इंटरनेट के लिए अलग से कोई कनेक्शन लेना होगा। बस एक बटन दबाते ही आपका फोन वैसा ही काम करेगा जैसा आज इंटरनेट के दौर में करता है। आप चाहे उस पर पूरी वेब सीरीज देखिए या फिर भारत पाकिस्तान का मैच देखिए। अभी गांवों में जब नेट की स्पीड कम होती है तो लोगों को बड़ा गुस्सा आता है, लेकिन D to M तकनीक सब कुछ बदल देने वाला है। पहले समझिए कि ये तकनीक आखिर है क्या, फिर आपको बताते हैं इसके आने से आपकी जिंदगी कितनी बदल जाएगी और इसे लाने में कितना वक्त लगेगा। D to M का मतलब है डायरेक्ट टू मोबाइल, मतलब सीधा सैटेलाइट के जरिए आपके मोबाइल में इंटरनेट कनेक्शन दिया जाएगा। चूंकि सैटेलाइट का पूरा कंट्रोल कोई प्राइवेट कंपनी तो करेगी नहीं, इसीलिए इसमें इसरो के वैज्ञानिकों की मदद ली जाएगी। आई I T Kanpur के रिसर्चर इस मिशन पर अभी से लग गए हैं। ऐसा दावा किया जा रहा है कि आने वाले कुछ सालों में ये सुविधा आपको मिलने भी लगेगी। आप इस तकनीक को ऐसे समझिए जैसे टीवी चलाने के लिए पहले लोग केबल का कनेक्शन लेते थे, उसके बाद डी टी एच यानी डायरेक्ट टू होम के आने से केबल का दौर खत्म हो गया। ठीक वैसे ही D to M के आने से हर मोबाइल में इंटरनेट रिचार्ज करवाने का झंझट खत्म होने वाला है। हालांकि किसी भी नई तकनीक को अपनाने में वक्त लगता है, इसीलिए ये मान के चलिए कि आने वाले कुछ साल तक सब कुछ नॉर्मल ही रहेगा, लेकिन बाद में जैसे जैसे लोगों को D to M का ऑप्शन मिलेगा वो इंटरनेट रिचार्ज करवाना धीरे धीरे बंद कर देंगे। दूरसंचार मंत्रालय और प्रसार भारती आई I T Kanpur की मदद से इस मिशन पे काम कर रहा है। बाकायदा कमेटी इस पे रिसर्च कर रही है, उसके बाद इस मिशन को जमीन पे उतारा जाएगा। कभी युद्ध या आपात स्थिति आती है तो इंटरनेट बंद होने के बावजूद आप न्यूज लाइव देख सकेंगे। जम्मू कश्मीर में ज्यादातर दिन इंटरनेट बंद रहते थे, लेकिन इस तकनीक से अब दिक्कतें कम हो सकती हैं। मतलब सीधे तौर पर सरकार आपको मल्टीमीडिया कंटेंट देगी, उससे पता होगा आप क्या देख रहे हैं। मतलब एक तरह से ओ टी टी प्लेटफॉर्म से लेकर आपके मोबाइल तक पे सरकार की निगरानी होगी, जिसका विरोध भी हो सकता है। लेकिन कहते हैं आवश्यकता आविष्कार की जननी मानी जाती है और लोग फिलहाल इंटरनेट रिचार्ज महंगा होने से बहुत नाराज भी हैं। इसी दौर में किसी नई तकनीक की बात लोगों को पसंद भी आ सकती है। पहले जो रिचार्ज तीस दिन का होता था वो धीरे धीरे अट्ठाईस दिन का हो गया। इससे टेलीकॉम कंपनियां करोड़ों कमाने लगी, लेकिन आवाज उठाने वाला कोई नहीं। अगर ये तकनीक आई तो फिर टेलीकॉम कंपनियों को भी बड़ा झटका लग सकता है।
फिलहाल दूरसंचार मंत्रालय का जिम्मा अश्विनी वैष्णव के पास है। ये कामकाज के मामले में इतने सख्त हैं कि बैठक में बी एस एन एल का एक अधिकारी झपकी लेता दिखा तो उसे तुरंत बी आर एस दिलवा दिया। कहते हैं इस तकनीक को लेकर दूरदर्शी सोच भी उन्हीं की है, जिसके जरिए आप घर बैठे एफ एम रेडियो की तरह बिना इंटरनेट के मनचाहा वीडियो देख सकेंगे। इसके अलावा कई लोगों की डिमांड तो ये भी है कि अलग अलग ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर आने वाली सीरीज किसी एक प्लेटफॉर्म पर भी होनी चाहिए। हालांकि आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट कर जरूर बता सकते हैं। ये बातें अभी आपको समझ में कम आ रही होंगी, लेकिन मोदी सरकार जिस मिशन पे काम कर रही है, अगर वो कामयाब हो गया तो एक दिन मोबाइल आपका बिना इंटरनेट ही चलेगा। Bureau report, global Bharat T V.